नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूं birds care info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तोते को paralysis क्यों होता है और इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है, ये सब हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर parrot को paralysis क्यों होता है और क्या रीज़न है कि हमारे parrot का बॉडी पैरालाइज्ड हो जाता है। इसके बाद हम जानेंगे कि इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है। तो चलिए हम जान लेते हैं parrot को paralysis किन किन रीजन से हो सकता है। Climate change, lack of vitamin B, vitamin B complex, ठंडी हवा में छोड़ देना, फर्श पर रखना, parrot को बाथ देने के बाद धूप में न रखना। अगर आप parrot को केज में रखते हैं तो विंटर में केज भी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है और ऐसे सिचुएशन में अगर आप अपने parrot को केज में रखते हैं तो केज के ठंडे बाहर पर बैठने से उनमें paralysis के चांसेस बढ़ जाते हैं। रात के टाइम अगर केज को कवर नहीं करते तो भी, तो भी उनमें paralysis के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो ये कुछ रीजंस है जिससे कि हमारे parrot को paralysis हो सकता है। अभी हम बात कर लेते हैं हम ऐसा क्या करें कि हमारे parrot को कभी भी ये बीमारी ना हो और वो सेफ रहे। तो कभी भी parrot को खुले हवा में नहीं छोड़ना है। विंटर सीजन में भूल कर भी अपने parrot को ज़्यादा देर तक फर्श पर नहीं रखना, स्पेशली अगर फर्श पर मार्बल या टाइल्स लगा हो। रेगुलर अपने parrot को दो से तीन घंटा सनबास्किंग दीजिए। सनबाथ से parrot को विटामिन डी मिलता है, साथ ही parrot में होने वाली बैक्टीरियल इन्फेक्शन फर्स्ट स्टेज में ही खत्म हो जाता है। स्पेशली जब आप अपने parrot को बाथ देते हैं तो बाथ देने के बाद parrot को धूप में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जब तक वो सूख ना जाए। रात के टाइम parrot को केज में डालकर अच्छे से कवर करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो पूरी रात वो ठंड में रहेगा, जिससे कि उसका बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो होने के कारण उनमें paralysis के चांसेस बढ़ जाता है। अगर केज में लकड़ी का पर्च नहीं है तो ज़रूर से लगा ले। इसके अलावा parrot में लैक ऑफ विटामिन के कारण भी paralysis हो सकता है, इसलिए अगर आप एक parrot कीपर हैं तो आपके पास हमेशा बाइमिनरल सिरप मस्ट होना चाहिए। parrot को रेगुलर बेसिस पर बाइमिनरल सिरप देने से उनमें विटामिन की कमी कभी भी नहीं होती है। इसको देने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास एडल्ट parrot है तो उसको सॉफ्ट फूड में दो ड्रॉप बाइमिनरल सिरप डालकर खाने के लिए दे देना है। वहीं अगर आपके पास baby parrot है तो उसके Handfeeding Formula में दो ड्रॉप मिक्स करके फीड करा देना है।
तो दोस्तों ये कुछ टिप्स है जिसको अगर आप विंटर सीजन में फॉलो करते हैं तो आपका parrot paralysis attack से बच सकता है। चलिए अभी हम ये जान लेते हैं कि अगर हमारे parrot का बॉडी पैरालाइज्ड हो जाता है तो उसकी केयर ट्रीटमेंट कैसे करनी है। तो दोस्तों अगर आपके parrot का बॉडी पैरालाइज्ड हो जाता है तो सबसे पहले उनको अपने नज़दीकी वेटनरी क्लिनिक ले जाना है, जहां पर कि उनकी अच्छे से ट्रीटमेंट होगी। बट अगर आपके सिटी में ऐसी कोई भी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। आज मैं जो मेडिसिन आपको बता रहा हूँ ये सब डॉक्टर रिकमेंडेड है। अगर आपके parrot को paralysis होता है तो आपको पांच मेडिसिन लाना है: बेटनेसोल, मेट्रोजिल, जिंकोविट, न्यूरोबियोन, नियोपेप्टिन ड्रॉप। मेडिसिन का नाम मैं स्क्रीन पर दे रहा हूँ जिससे कि आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो। अगर आपका parrot पैरालाइज्ड हो जाता है तो भूल कर भी उसको केज में नहीं रखना है। उसके बॉक्स में कपड़ा बिछा कर रखिए जिससे कि उसके बॉडी को और ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। कई बार parrot पैरालाइज्ड होने के कारण खुद से खाना नहीं खा पाते, आपको खुद अपने हाथों से हैंड फीडिंग कराना होगा। अब इनको क्या और कैसे फीड कराना है, इन दोनों वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। अभी बात आती है कि parrot को मेडिसिन देनी कैसे है। तो ये जानने के लिए आप अपने parrot को फर्श पर रखकर एक थर्टी सेकेंड का वीडियो शूट करके मुझे Instagram पर सेंड करिए। मैं आपके parrot का कंडीशन देखकर मेडिसिन के डोजेज बताऊंगा कि कौन सी मेडिसिन कितने अमाउंट में अपने parrot को देनी है। मेरे Instagram प्रोफाइल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की वीडियो को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं।
आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.